पर बोस खलन नहीं थमरा है आपको बताते ही कि धली में किसान भवन के पास लैंड स्लाइट हुआ है बोस खलन की चपेट में किसान भवन के चार कमरे और दो काड़ियां आई हैं और कमरे के अंतर भी मलबा खुसा हुआ है आलंकि पूरी बिल्डिक को खाले कर बाधिया गया है और एपीमसी की चार मंजिल अन्मारत पर भी लगतार खत्राब बना हुआ है आपको ये भी बताते हैं कि एपीमसी ने किसानों के सुवधा के लिए ये किसान भवन बनाया था लेकिन जो सरीए से फारी पारिश ओड़ ही है और उसके बाद अब भोस खलन शमला भी देखने को बिला है पहली में किसान भवन के पास ये लेंड श्लाइट हुआ है तस्विरे आप देख सकते हैं किस तरीके से मलवा गाड़ियों पर गिरता हुआ नजर आ रहा है और साथे साथ किसान भवन के चार कमरे भी इसकी चपेट में आई हैं और दो गाड़ियां भी शती ड्रस्त हुई पहली हैं तस्विरे देखिये किस तरीके से जब बारिश हुई बारिश के बाद ये मलवा गाड़ियों के ऊपर गिरता हुआ नजर आया और साथे साथ किसान भवन के चार कमरे भी इसकी चपेट में आई हैं जादा चानकारी के साथ हमारे सहियों की कमल ठाकु चुड़ू में हुआ है जहां पर जो है दो गाड़िया इस लैंड्सलाइड की च्वेड में आ गई है और जो किसान भावन है एपीमसी का उसके कुछ कमरे भी इसके बाद जो है इस भावन में पूरी तरह खाली करवा दिया गया है तो इस तरह से कह सकते हैं कि बारिक जो है इमाचल प उक्सान ही हुआ है लेकिन जो दो गाड़िया है वो इसकी च्पेट में आई है और गरीमत की बाद यह है जो लैंड्सलाइड है अगर रात को होता तो इसमें कई जाने भी जा सकते थी क्योंकि यह जो किसान भावन है इसमें पुलीस के करमचारी है उनके ठाहने की विरस्त और शेव सीजन की जो सुरुवात है उसके लिए अत्रिक्त पुलिस बल्ग का जो पेनाती की गई है उन पुलिस करमचारियों को जो है यहां ठारने की विस्ता की गई थी तो इस तरह से कोई जानी नुक्सान इस लैंसलाइड वे नहीं हुआ है लेकिन दो गाड़ियों की जो जी बिल्कुल मलबे को हटाने का काम जो लगाता जारी है गाड़ियों को मलबे से निकाल लिया गया है लेकिन जो भावन है उसको भी काफी खत्रा बना हुआ है जिससे जो है इस भावन को खाली करवा लिया गया है चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए तो तस्विरे शमला के धली से सामने आई है जहां पर